दोस्तों नमस्कार, this is Rinku Maurya and welcome to investing with Maurya ji channel. Financial planning हमारी लाइफ का सबसे बड़ा हिस्सा होता है। ये जो है हमें गाइड करता है कि हम आने वाले फाइनेंशियल गोल को कैसे अचीव कर सकते हैं। ये हमारी मदद करता है कि हम अपने इनकम, अपने खर्चे, अपनी सेविंग्स और अपने इन्वेस्टमेंट्स को किस तरीके से मैनेज करें, कैसे कंट्रोल करें, ताकि हमारी जो आने वाली जो भी फाइनेंशियल गोल हो उसको हम सही तरीके से पूरा कर सकें, सही तरीके से अचीव कर सकें। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने दोस्तों एक स्टेटमेंट कहा था कि if you plan to fail then you are planning to fail. दोस्तों सही टाइम रहते हुए यदि आप यंग एज में अपने आने वाली जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, जो फाइनेंशियल गोल हैं, यदि आप पहले से उसकी प्लानिंग करके नहीं चलते हैं तो एक टाइम आता है कि जब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके सामने खड़ी होती हैं, जब वो फाइनेंशियल गोल आपके सामने आके खड़ा होता है, तो उस समय आप अपने आप को हारा हुआ महसूस करते हैं, क्योंकि आपने पहले उसकी प्लानिंग नहीं करी, जिसके वजह से कि आप उतना पैसा इकट्ठा नहीं कर पाए और आप जो है वहाँ पे अपने आप को हेल्पलेस फील करने लगते हैं। आप इस स्क्रीन पे देख रहे हैं कि छोटे-छोटे बच्चे हैं। इनफैक्ट आज की वीडियो इन्हीं लोगों के लिए है। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होगा जो अपने बच्चों के लिए प्लानिंग नहीं करता है। दोस्तों प्लानिंग करना और उसको अंजाम देना दोनों में बहुत अंतर होता है। आप सोचते तो हैं लेकिन आप कर नहीं पाते हैं, आपको करने के लिए डिसीजन लेना पड़ेगा। तो फाइनेंशियल प्लानिंग का ही एक पार्ट है बच्चों के लिए। मतलब आपके बच्चे जब अभी छोटे-छोटे हैं और वो बढ़ रहे हैं धीरे-धीरे, तो आने वाले समय में आपको अपने बच्चों के हायर एजुकेशन के लिए किसी कॉलेज में आपको एडमिशन दिलाना होगा। और आजकल जो है कॉस्ट ऑफ एजुकेशन इंडिया में नहीं परंतु पूरे वर्ल्ड में आप देख रहे हैं कि कॉस्ट कितना बढ़ता जा रहा है। जो पढ़ाई का खर्च है वो बहुत तेज़ी से जो है बढ़ रहा है। आने वाले समय में भी ये कॉस्ट बढ़ता ही जाएगा। आप अपने बच्चों को डॉक्टर, इंजीनियर, सीए, लॉयर जो भी बनाना चाहते हैं उसके लिए आपको एक ह्यूज कैश की ज़रूरत पड़ने वाली है। या फिर आप अपने बच्चों को के मैरिज के लिए आप प्लानिंग कर रहे हैं कि मतलब हमें एक अच्छे अमाउंट की ज़रूरत है जिससे कि हम अपने बच्चों की शादी अच्छे घर में, अच्छे परिवार में कर सकें, तो वहाँ पर भी आपको पहले से प्लानिंग करके चलना है। किसी फाइनेंशियल एनालिस्ट ने कहा था कि जब आपका बच्चा जन्म लेता है उसी टाइम से ही आपको उसकी प्लानिंग करना स्टार्ट करना चाहिए और investment शुरू कर देना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, यदि आपको एक अच्छा वेल्थ क्रिएट करना है या फिर बच्चों के फ्यूचर प्लानिंग के लिए आपको एक अच्छे अमाउंट की यदि ज़रूरत है तो आपको अपने इनकम का कुछ पोर्शन एक ऐसे जगह में इन्वेस्ट करना जिससे कि वो अच्छे से मल्टीप्लाई हो सके और आपको एक अच्छा वेल्थ क्रिएट करके दे सके। तो दोस्तों यहाँ पे हम Mutual Fund के बारे में बात कर रहे हैं। आपको Mutual Fund की एक ऐसी स्कीम के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ जो कि स्पेशली बच्चों के लिए ही डिज़ाइन किया गया है। तो इस वीडियो में जो भी फंड मैं आपको बता रहा हूँ, जिसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं, एनालाइज करने जा रहे हैं, अगेन मैं बार-बार अपनी वीडियो में बोलता हूं कि मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है।
जस्ट एक एजुकेशनल पर्पस के लिए वीडियो आपको आपके लिए मैं बना रहा हूँ। आप अगेन इसको जा करके डीप में एनालिसिस कर सकते हैं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से आप सलाह ले सकते हैं। इनफैक्ट आप जो है investment करना ना करना वो आपके हाथ में है। तो दोस्तों, हम SBI mutual fund के एक प्लान को लेकर के आए हैं जो कि स्पेसिफिकली चिल्ड्रेन के लिए ही डिज़ाइन किया गया है। तो हम एसबीआई के magnum children benefit fund के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, जो कि डायरेक्ट प्लान ग्रोथ ऑप्शन है। किसी भी फंड को सेलेक्ट करने के लिए आपको कुछ पैरामीटर्स जरूर से फॉलो करना चाहिए, क्योंकि जब तक वो फंड आपके पैरामीटर्स पे सही तरीके से बैठता नहीं है तब तक आपको वो फंड कभी भी चूज़ नहीं करना चाहिए। मैं अपने हर वीडियो में पैरामीटर्स को डिस्कस करता हूं। तो वैसे इस एसबीआई का मैग्नम चिल्ड्रन बेनिफिट फंड मैंने इसको क्यों सेलेक्ट किया, इसके पीछे क्या लॉजिक है, क्या रीज़न है, मैं आपको यहाँ पे प्रेजेंट करता हूँ। वन बाय वन करके हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि फंड की टाइप क्या है। तो ये जो फंड है ये सॉल्यूशन ओरिएंटेड है, यानी कि चिल्ड्रेन के बेनिफिट के लिए स्पेशली ये फंड डिज़ाइन किया गया है। इसके बाद सेकेंड होता है दोस्तों फंड एज। हमेशा फंड की एज हमको देखनी चाहिए कि कब से ये फंड जो है लॉन्च हुआ है, कब से ये परफॉर्म कर रहा है। तो ये फंड अभी आए हुए तीन साल तीन महीने ही हुआ है। तो एनएवी की बात की जाए तो इस समय बत्तीस रुपया नौ पैसे चल रहा है, मतलब ये बीस दिसंबर की वीडियो जब मैं बना रहा हूँ तो ये बत्तीस रुपये नौ पैसे चल रहा है। इसमें एनएवी हमेशा ऊपर नीचे करती रहती है, जैसे जैसे मार्केट चलता है दोस्तों वैसे वैसे एनएवी भी अप डाउन अप डाउन होती रहती है। और आप देख सकते हैं कि तीन साल पहले ये फंड आया था और जब आया था तो उसमें दस रुपये की एनएवी थी, लेकिन आज ये बत्तीस रुपये की एनएवी हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि यदि किसी पर्सन ने उस टाइम पे यदि एक लाख रुपए भी वो डाला होगा तो उसको कितना अच्छा यहाँ पे रिटर्न उसको देखने को मिल रहा होगा। इसके बाद होता है असेट अंडर मैनेज, यानी फंड की साइज इंपॉर्टेंट होती है। तो अभी ये छोटा फंड है, तेरह सौ सत्तासी करोड़ का मिड साइज फंड है, और वो भी 30 नवंबर 2023 का मैं डाटा आपको बता रहा हूँ। ये जो एवम है दोस्तों, ये पिछले कई महीनों से इसी तरीके से लगातार ये ग्रो करता जा रहा है और हमारी ये उम्मीद है क्योंकि जिस तरीके से ये फंड मैनेज किया जा रहा है, इसमें जो इन्वेस्टर्स का जो भरोसा है वो काफ़ी तेज़ी से देखने को मिल रहा है और इसमें जो इनफ्लो है, यानी पैसे का जो इनफ्लो है बहुत तेज़ी से आ रहा है। क्योंकि अभी पाँच छः महीना पहले का स्टेटस में देख रहा था, उसमें छः सौ सत्तासी करोड़ के आसपास इसमें एयूएम था, जो कि इसमें बढ़ करके तेरह सौ सत्तासी करोड़ रुपए हो चुका है। अब इसके बाद नेक्स्ट पैरामीटर की बात की जाए, लॉक इन पीरियड इंपॉर्टेंट है। पाँच साल का इसमें लॉक इन पीरियड है दोस्तों। तो आप जो भी पैसा इसमें investment करेंगे, चाहे आप एसआईपी के थ्रू करें या आप लमसम के थ्रू करें, आपका वो पैसा पाँच साल के लिए ब्लॉक होने वाला है। ये चीज़ पहले क्लियर कर देनी चाहिए कि आप जो है पाँच साल के लिए यदि आपका पैसा कोई ब्लॉक करने के लिए बोल रहा है तो उसके पास ज़रूर कोई ना कोई स्ट्रेटजी होगी। तो इस फंड को जो लोग मैनेज कर रहे हैं उनकी कुछ स्ट्रेटजी है जो कि वो पाँच साल के पैसे को ब्लॉक कर रहे हैं। तो इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं फंड की परफॉर्मेंस, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक साल में 28.3 परसेंट का इसने रिटर्न जनरेट करके दिया हुआ है। थ्री इयर्स में देख सकते हैं थर्टी सेवन परसेंट का रिटर्न इसने जनरेट करके दिया हुआ है। यदि ऑल टाइम की बात की जाए, मतलब जब से फंड लॉन्च हुआ है तब से 43.57% एवरी ईयर का इसने रिटर्न जनरेट करके दिया हुआ है। तभी आप देख सकते हैं कि ये दस रुपये की एनएवी बत्तीस रुपये पे पहुंच चुकी है। तो नेक्स्ट आता है होल्डिंग एनालिसिस। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको चेक जरूर करना चाहिए कि जो पैसा आप इन्वेस्ट करेंगे या फिर पहले से जो लोग investment कर रहे हैं उनका पैसा ये फंड मैनेजर कहाँ कहाँ इन्वेस्ट किए हुए हैं। तो दोस्तों होल्डिंग एनालिसिस की बात की जाए तो लगभग 88.2% इक्विटी में ही इन्वेस्ट किया गया है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में जो रिटर्न निकल के आता है वो इक्विटी मार्केट से ही निकल के आता है, डेप्ट मार्केट से निकल के नहीं आता है। तो यदि आपका लॉन्ग टर्म में कोई गोल है तो उसको अचीव करने के लिए आपको एक अच्छे रिटर्न की ज़रूरत है और वो रिटर्न आपके इन्फ्लेशन को भी बीट कर सकता है। इसलिए इक्विटी मार्केट ही एक प्लेटफॉर्म है जो कि इन्फ्लेशन को और आपके फाइनेंशियल गोल को लॉन्ग टर्म में पूरी करने की ताकत रखता है। कैश में देखा जाए तो 11.1% कैश में भी रखा गया पैसा, क्योंकि ज़रूरी होता है। कभी-कभी इन्वेस्टर्स अपने पैसे को यहाँ पे रिडीम करते हैं, सेल आउट करते हैं, या फिर कोई investment अपॉर्चुनिटीज़ फंड मैनेजर को नहीं दिखती है तो कैश में पैसे को रखा रहता है, फिर जैसे ही दिखती है तो वो वहाँ से investment करता है। डेप्ट की बात की जाए तो यहाँ पे 0.7% डेप्ट में भी इन्वेस्ट किया गया है, मतलब आपका पैसा डाइवर्सिफाइड है। इसके बाद मार्केट कैप के थ्रू यदि एलोकेशन देखें तो लार्ज कैप कंपनियों में 29.76% का investment है, मिड कैप में 13.28% का, स्मॉल कैप में 37.19% का investment है और अदर कैप में 7.95% का investment किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट कैप वाइज भी डाइवर्सिफिकेशन किया गया है और ये जो परसेंटेज है ये मंथली क्वार्टरली चेंज होता रहता है। आज जबकि मैं वीडियो बना रहा हूँ तो ये स्टेटस हमारे सामने है जो मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ। अगेन ये चेंज होता रहता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डेप्ट होल्डिंग की बात की जाए तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो सिक्योरिटीज़ हैं उसमें 0.72% का investment किया गया है। कॉल एंड मनी मार्केट में, सॉवरेन बॉन्ड्स में investment है, रेपो में है, फॉरेन इक्विटी में, मतलब आपका पैसा फॉरेन में भी डाइवर्ट किया गया है, वो भी नैस्डैक के जो स्टॉक्स होते हैं उसमें इन्वेस्ट किया गया है। फंड की यदि हम सेक्टोरल एलोकेशन की यदि बात करें तो आप देख सकते हैं फाइनेंशियल में 31.5% investment है, कंज्यूमर में 17.8%, सर्विसेज में 11.6, health care, chemical, insurance, capital goods. ये पैसा आपका काफ़ी अच्छे तरीके से डाइवर्सिफाइड किया गया है रिस्क को मैनेज करने के लिए, क्योंकि यदि लॉन्ग टर्म में रिस्क को यदि क्योंकि यदि लॉन्ग टर्म में रिटर्न यदि बनाना है तो पैसे को डाइवर्सिफाई करना बहुत ज़रूरी होता है कि वहाँ पे रिस्क भी आपका मिनिमाइज हो जाता है, जिससे कि आपका रिटर्न अच्छा निकल करके आता है। तो फंड मैनेजर ने यहाँ पे काफ़ी अच्छी डाइवर्सिफिकेशन करी हुई है और फाइनेंशियल सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा इनकी होल्डिंग्स है, क्योंकि फाइनेंस सेक्टर हमारे इंडियन इकॉनमी का बैकबोन है, इसलिए यहाँ पे ये लोग ज़्यादा भरोसा रखते हैं। और बाकी ये जो एलोकेशन है ये समय समय पे ये चेंज होता रहता है, बदलता रहता है। जहां फंड मैनेजर को जो अपॉर्चुनिटी दिखती है आगे आने वाले समय में कौन सा सेक्टर परफॉर्म कर सकता है, उसके अकॉर्डिंग ये क्या करते हैं, पैसे को रोटेट करते रहते हैं। तो स्टॉक की होल्डिंग भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है दोस्तों, आपको इसे भी चेक करना चाहिए। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो SBI का magnum children benefit fund है उसमें जो 1300 करोड़ रुपए का जो फंड साइज है वो कहाँ कहाँ कौन कौन से स्टॉक में इन्होंने डाइवर्सिफाई किया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हैटसन एग्रो प्रोडक्ट में इनका 5.42% होल्डिंग है, मतलब सबसे ज़्यादा होल्डिंग्स इन्होंने हैटसन एग्रो प्रोडक्ट में ही रखा हुआ है। देन ये आईसीआईसीआई बैंक में भी इन्वेस्टेड है। अल्फाबेट इंक यानी कि ये फॉरेन शेयर है जो कि अमेरिका के NYSE यानी न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है, तो इस कंपनी में भी इन्होंने इन्वेस्ट कर रखा है। Jupiter life line hospital, Dodla dairy में भी इनका इनका investment है। जो नेक्स्ट पैरामीटर होता है वो होता है फंड मैनेजर। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यदि फंड मैनेजर अच्छा होगा तभी आपके पैसे से पैसा बना करके आपको देगा। यदि उस फंड मैनेजर में कोई क्वालिटी नहीं है, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, या फिर ऐसे ही सेलेक्ट करके बैठा दिया गया, उसका दिमाग इधर उधर घूमेगा, कुछ भी निकल गया तो आपके पैसे को कहीं ले आके ठोक देगा, वहाँ पे आपका रिटर्न भी गड़बड़ा जाएगा। तो यहाँ फंड मैनेजर को देखा जाए तो यहाँ पे तीन फंड मैनेजर है जो डेडिकेटेड हैं, जिसमें कि रामला लय्यर श्रीनिवासन है जो साउथ के हैं, और दिनेश आहूजा और मोहित जैन, ये तीनों लोग इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। एक्सपेंस रेशियो की बात की जाए तो 0.90% का एक्सपेंस रेशियो है, और ये एक्सपेंस रेशियो भी ऐसा नहीं है कि फिक्स है, ये टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है, क्योंकि एक्सपेंस रेशियो जो जो फंड मैनेजर फंड को मैनेज करते हैं उनको एक अच्छी खासी फीस जाती है, और बाकी और भी खर्चे होते हैं एएमसी को चलाने के लिए, वो सारे खर्चे इसमें आते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आपको अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग करनी है और आपने फंड भी देख लिया कि कौन से फंड में आपको investment करना चाहिए, जो कि मैं समझता हूं कि SBI के मैग्नम चिल्ड्रन बेनिफिट काफ़ी अच्छा फंड है। तो इसमें आपको किस तरीके से investment करना है दोस्तों, मैं आपको ये नहीं कर रहा हूं कि आपको एक बार में ही यहाँ पे पैसा उठा के आपको डाल देना है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप SIP के थ्रू आप जाएँ, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बत्तीस रुपये की एनएवी है, कोई बहुत ज़्यादा एनएवी नहीं है, तो आप हज़ार रुपये से भी यहाँ पे investment स्टार्ट कर सकते हैं। और आप पाँच साल तक, जैसे यहाँ पे लिखा है कि लॉक इन पीरियड फाइव ईयर्स तक है, आप पाँच साल तक इसमें हज़ार रुपये की महीने की SIP आपको करनी है और पाँच साल के बाद आपको SIP यहाँ पे रोक देना है। वन थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ की SIP हमने यहाँ पे इंटर किया हुआ है। एक्सपेक्टेड रिटर्न हम यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट का लेके चल रहे हैं। हमने देखा कि पिछले पाँच सालों में देखा जाए, यानी कि तीन साल से ये फंड आया हुआ है कि उसमें भी इसने हर साल 43 परसेंट या 44 परसेंट का अराउंड में रिटर्न इसने जनरेट करके दिया है एनुअलाइज बेसिस पर। लेकिन लॉन्ग पीरियड में दोस्तों 10 साल 15 साल या फिर 5 साल, जो भी लॉन्ग टर्म का आपका गोल है, फाइनेंशियल गोल है, उसमें हम रिटर्न को हमेशा जो है नीचे लेके चलते हैं। हम कभी भी 40 परसेंट तीस परसेंट का रिटर्न लेके नहीं चलते हैं। तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए हमने 20 परसेंट का रिटर्न लेकर के यहाँ पे चल रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से फंड अभी मैनेज किया जा रहा है, जिस तरीके से परफॉर्म कर रहा है और जो इसका होल्ड होल्डिंग है, एसेट एलोकेशन है, यदि इस तरीके से ये मैनेज होता रहेगा तो आने वाले समय में नो डाउट कि ये 20 परसेंट का रिटर्न आपको ना दे। तो दोस्तों यहाँ पे 20 परसेंट का हम रिटर्न लेकर के चल रहे हैं और ड्यूरेशन हम फाइव ईयर्स का रख रहे हैं, क्योंकि आपको पाँच साल के लिए इसमें एसआईपी करनी है। पाँच साल के बाद बाद आपको एसआईपी इसमें बंद कर देनी है। इसके बाद आपको यदि लगता है कि पाँच साल के बाद यदि आपको कुछ यहाँ पे रिटर्न मिल रहा है तो आप इस एसआईपी को कंटिन्यू भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको रोक सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ पाँच साल में investment किया और आपकी जो गेन इसमें होकर के आ रही है वो forty three thousand forty four. तो आपका जो investment आया वो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ का आया और आपको लगभग तिरालीस हज़ार रुपये का इसमें गेन हो रहा है पाँच सालों में। और यहाँ पे आपके टोटल वैल्यू जो आपके हैंड में आ रही है वो एक लाख तीन हज़ार चार सौ चौवन रुपये, यानी कि इसमें साठ हज़ार रुपये आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो भी है और साथ में तिरालीस हज़ार रुपये जो है आपका ये जो एस्टिमेटेड रिटर्न है ये भी जुड़ा हुआ है। अभी इस एक लाख तीन हज़ार रुपये को आपको छोड़ देना है, आपको इसको छूना बिल्कुल भी नहीं है। मतलब हम यूँ यूँ कह लें कि ये आपका एक तरह से लमसम investment हो जाएगा। अब ये ये जब आप इसको छोड़ते हैं तो ये किस तरीके से अब कंपाउंड होता है दोस्तों, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो एक लाख रुपए दोस्तों, मतलब एक लाख तीन हज़ार रुपये का गेन आया था, लेकिन उसमें से आप तीन हज़ार रुपये मान लीजिए आप निकाल लेते हैं, आप रख लेते हैं। हम एक लाख रुपये का एक लमसम अमाउंट यहाँ पे लेकर के चल रहे हैं और एक्सपेक्टेड रेट अगले पाँच साल के लिए हम 18 परसेंट का रखते हैं, क्योंकि जैसे जैसे दोस्तों पीरियड बढ़ता जाता है वैसे वैसे जो रिटर्न है वो कंपाउंडेड जो सी ए जी आर है वो थोड़ा सा उसमें कमी देखने को मिलता है लॉन्ग टर्म में। और आपको भी हमेशा एक्सपेक्ट करना वही रिटर्न चाहिए जो कि जेन्युइन हो। तो यदि मान लीजिए कि mutual fund यदि आपको लॉन्ग टर्म में 15 परसेंट से लेकर 18 परसेंट का भी रिटर्न आपको देता है तो आप ये समझ लीजिए कि ये जो इन्फ्लेशन रेट है ना उसको ये बीट करके आपको रिटर्न दे सकता है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको 15 परसेंट ही मिलेगा, आपको उससे ज़्यादा भी मिल सकता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में इक्विटी मार्केट जो है अच्छा परफॉर्म करता ही करता है। तो यहाँ पे 18 परसेंट का हम रिटर्न लेके चल रहे हैं। अगले पाँच साल तक आप इस पैसे को यदि होल्ड करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक लाख रुपए आपने investment करा था और आपकी वैल्यू जो एस्टिमेटेड गेन है वो एक लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये हो जाती है। टोटल वैल्यू आपकी दो लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये यहाँ पे हो जाती है। इसके बाद आप अगले पाँच साल और आप वेट करते हैं, यानी कि इसको दस साल तक आप वेट कर लेते हैं, तो ये वैल्यू आपकी पाँच लाख तेईस हज़ार रुपये आपकी बन जाती है। और फिर आप अगले इसको दस साल और आप छोड़ देते हैं, दस साल यानी कि ट्वेंटी ईयर्स तक आप इसको छोड़ देते हैं, तो ये सत्ताईस लाख उनतालीस हज़ार में ये कन्वर्ट हो जाता है। अगेन इसको आप लेट सपोज कि आपने इसको छोड़ दिया 25 साल के लिए, तो ये अमाउंट आपका बासठ लाख रुपए छाछठ हज़ार रुपये में कन्वर्ट हो जाता है। और अगेन आप इसको यदि पाँच साल के लिए और होल्ड कर देते हैं दोस्तों, तो ये एक करोड़ तिरालीस लाख रुपए आपका बनता है। तो दोस्तों आपने देखा कि आपने एक हज़ार रुपये महीने की एसआईपी की, आपने साठ हज़ार रुपये ही केवल investment करा और आप उसको छोड़ दिए और उसके बाद वो पैसा आपका ग्रो होता रहा और आपको एक फाइनल वैल्यू एक करोड़ तिरालीस लाख रुपए आपके हैंड में अगले तीस सालों में आपके लिए होंगे, जो कि Mutual Fund से आपको मिल सकता है। तो ये जो अमाउंट है ये आपके बच्चों के फाइनेंशियल प्लानिंग यानी कि जो बच्चों की एजुकेशन है, बच्चों की जो मैरिज है, उसमें काफ़ी ज़्यादा ये काम में आ सकता है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एसआईपी की जो पावर है कितनी तेज़ी से वर्क कर रही है। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको पाँच साल के बाद investment नहीं करना है, आप उस investment को बढ़ा भी सकते हैं। यदि आपका इनकम बढ़ता है तो आप जो है एक हज़ार रुपये की बजाय आप दो हज़ार की एसआईपी कर दीजिए या तीन हज़ार की कर लीजिए, आपको इसको बढ़ाना है। लेकिन बस एक ट्रायल पर्पस के लिए मैं आपको यहाँ पे प्रेजेंट कर रहा हूँ कि जिनको विश्वास नहीं है Mutual Fund में वो विश्वास कर लें कि यहाँ पे पोटेंशियल है कि ये आपके लॉन्ग टर्म गोल को अचीव करने में काफ़ी ज़्यादा आपकी हेल्प कर सकता है। तो दोस्तों यदि आप इसको मान लीजिए कि एक हज़ार के बजाय आप दो हज़ार की एसआईपी करते हैं, दस साल आप करते हैं, तो ये अमाउंट आपकी एक करोड़ तिरालीस लाख दो करोड़ के ऊपर ये चली जाएगी। ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग अपनी करनी है, बच्चों के फ्यूचर को यदि सिक्योर करना है, अच्छे से बनाना है, या आप कोई भी गोल यदि आप सेट किए हुए हैं तो आपको पहले से उसकी प्लानिंग करनी है। अपना जो भी इनकम आप कमा रहे हैं उसका कुछ पोर्शन आपको सेव करना है, then आपको जो है उसको investment करना है, फिर उसके बाद जो कुछ भी होता है उसको खर्च करना है। तो दोस्तों I hope कि आपको ये बातें सारी चीज़ें मैं बता पाया। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much for watching this video.